नमस्कार हॉपफीट न्यूज में आप सभी का स्वागत है श्रिफ सेना आज के समय की कॉंगरेस बन चुकी है जी हाँ श्रिफ सेना का नाम जहन में जैसे ही आता है तो एक ही बात समझ आती है कि सत्ता और परिवार के लिए यह पार्टी कुछ भी कर सकती है एक समय अपने आ पड़े श्रिफ सेना से जुड़े ताजा मामले की बात करे तो इसके एक नेताने सुप्रीम कोर्ट में एंसीबी के मामलो और शारुक खान के बेटे आर्यन के मौलिक अधिकारों के उलंगन की जाच कराने का आदेश देने गानुरोद किया है बतादे कि महाराश में राज से इस मामले में हस्तक शेप करने का आगरे किया है साथ ही साथ तिवारी ने कहा कि एंसीबी दो साल से दुर्भावना पूर्ण उद्देश्यों को लेकर पक्षपात पूर्ण तरीके से फिल्मी हस्तियों को परिशान कर रही है इतना ही नहीं अनुछेत 32 के तहट सुप्री इंटी दी गई है जिसका इंसीबी लंगन कर रहा है उन्होंने कहा कि विशेश एंडी पीएस कोट द्वारा आरिन खान और अन्य आरोपियों की जमानत याचिका पर फैसला 20 अक्टूबर तक सार्वजनिक अवकाश का हवाला देते हुए टालने से आरोपी का बड़ा अप अधिकार की पूरी तरह से अवहेलना है इतना ही नहीं तिवारी ने एंसीबी और उसके अधिकारियों पर चुनिंदा बॉलिवुद चेलिप्स को निशाना बनाकर बदला लेने का आरोप लगाया है साथ ही एंसीबी और उसके रीजनल डारेक्टर समीर वांख्रे की भूम नामों उनके परिवारों को ही एंसीबी टार्गेट कर जाज कर रही है इसके अलावा बता दे कि शिफ सेना नेदा ने कहा कि सुशान सिक राशपूत की मौत के मामले की जाज के साथ इस पूरी जाज को एक गलत दिशा में मोड़ दिया गया है एंसीबी ने क्रूस पार्टी से जितना ड्रग्स बरामत किया है वहें मुंबई पुलिस की उपलबदियों या डी आर आई के सामने एक मजाख है गौर तलब है कि पिछले मही ने गुजरात के मुंद्रा बंदरगाह में से तीन हजार किलोग्राम मादक पदार जब्त किया समय में कॉंग्रेस की भाशा बोलती नजर आती है और सिर्फ भाजपा विरोध उसका एजंडा बन चुका है जो दिखती सी बात है ऐसे में किसी नेता द्वारा ऐसे बाते कही जाना कोई बड़ी बात नहीं वैसे जाच एजिंसियों को स्वतंत्र रूप से अपना काम करने देना चाहिए लेकिन लगाता श्रिफ सेना द्वारा मुंबई में एंसी बी के कार्यों पर उंगली उठाई जा रही है और इसके पीछे सीधे सियासी लाग बटोरने की कोशिश है और मुंबई में श्रिफ सेना अपनी सत्ता बचाए रखना चाहती है जिसके लिए वह कु को उत्तावली है देश चानल होपकी को सब्सक्राइब कर और खबरों को शेर करें